ओ देश मेरे, तूने शेर के बच्चे पाले हैं, एक लाल हुआ बलिदान तो क्या, सौ लाल तेरे रखवाले हैं। ओ बतनावे मेरी बतनावे, तेरा मेरा प्यार निराला था, कुर्बान हुआ तेरे असमत पे मैं कितना नसीबों वाला था। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Alpha study में दोस्तों। और दोस्तों आज हम करेंगे आरआरबी ग्रुप डी में जो क्वेश्चन पूछा है दोस्तों रिमाइंडर थ्योरम से, उस सभी क्वेश्चनों को लेकर आए हैं दोस्तों, और वो भी यूथ के किताब से लेकर आए हैं दोस्तों, इसीलिए वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। आइए दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। कहता है कि four x to the power three, ठीक है, माइनस टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus five x minus eight को, ठीक है, ठीक है, को x माइनस टू से विभाजित किया जाए, किससे, x माइनस टू से विभाजित किया जाए, ठीक है, x माइनस टू से क्या किया जाए, विभाजित किया जाए, तो शेष क्या होगा। तो दोस्तों यहां पर ध्यान देना पड़ेगा कि x माइनस टू बराबर आपके पास क्या है, जीरो, तो x बराबर क्या आ जाएगा आपके पास, टू। अब यहां पर अब इसका वैल्यू इसमें पुट करिएगा, four x cube minus two x square plus five x minus eight. गौर से समझिएगा दोस्तों, फोर इंटू टू का क्यूब, किसका क्यूब, टू का cube, minus two into two का square plus five into two और माइनस एट। अब चार गुने दो का क्यूब आठ होता है और दो गुने दो का स्क्वायर चार होता है, पाँच गुने दो होगा माइनस आठ होगा। अब यहाँ पर आठ चौका बत्तीस हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा, प्लस दस हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा। तो बत्तीस दस क्या होता है, बयालीस, अब माइनस सोलह। अब इस बयालीस में से सोलह को क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो आपको आंसर आ जाएगा छः दो छब्बीस। छब्बीस आपका क्या हो गया, परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। तो ये है रिमाइंडर थ्योरम से बार बार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, और हर एक क्वेश्चन वही लेकर आए हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों कि आरआरबी ग्रुप डी दो हज़ार सोलह दस दो हज़ार अठारह शिफ्ट नंबर टू में क्वेश्चन पूछा हुआ दोस्तों।
तो x minus two बराबर आप जीरो दे दिए, x का वैल्यू टू दे दिए। अब जहां जहां x है वहां वहां टू रख देना है, वैल्यू को आसानी के साथ निकाल लेना है दोस्तों। तो इस तरह से आसानी के साथ क्वेश्चनों को बना डालते हैं दोस्तों, विद इन सेकेंड में उड़ा डालते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों देर ना करते हुए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी मज़ेदार होगा दोस्तों। और हर एक क्वेश्चन वही लेकर आए हैं जो बार-बार आपके एग्जामिनेशन में पूछा है दोस्तों। हर एक क्वेश्चन वही लेकर आए हैं जो बार-बार आपके एग्जामिनेशन में पूछा है दोस्तों। आइए दोस्तों आप नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। कहता है कि एक्स फोर एक्स का पावर सिक्स, फोर एक्स का पावर सिक्स, फोर एक्स का पावर सिक्स, ठीक है, माइनस फाइव एक्स क्यूब और माइनस थ्री को, है ना, ठीक है, एक्स क्यूब माइनस टू से भाग विभाजित करने पर शेषफल कितना आएगा दोस्तों। कैसे इसको बनाएंगे जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों। आप इसको जैसे ही इधर करेंगे एक्स मा एक्स क्यू मा एक्स क्यू बराबर टू, तो टू रूट टू आपको रूट में आ जाएगा, ज़्यादा आपको समस्या झेलना पड़ेगा, इसीलिए डायरेक्ट इसको क्या कर दीजिए, एक्स क्यू माइनस टू से डिवाइड कर दीजिए। फोर एक्स का power six minus five x cube minus three से, तो आपको डिवाइड में नियम है कि एक न एक कटना चाहिए, तो यहाँ पर फोर एक्स स्क्वायर अगर दे देते हैं तो तीन और दो पाँच हो, तीन, सॉरी, तो यहाँ पर तीन देना होगा, तीन देना होगा क्योंकि तीन तीन छः होना चाहिए पावर, और चार एक्स, एक्स का पावर यहाँ पर चार एक्स का पावर छः हो गया, और यहाँ पर हो जाएगा माइनस चार दूना आठ एक्स का पावर तीन। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये प्लस माइनस, ये माइनस प्लस, ये आपका कैंसिल हो जाता है, और यहाँ बच जाएगा कितना, थ्री एक्स क्यूब और माइनस थ्री जो है ये उतर गया यहाँ पर। अब यहाँ पर कितना से देना होगा, अगर आप यहाँ प्लस थ्री से देते हैं तो यहाँ हो जाएगा थ्री एक्स क्यूब और प्लस माइनस माइनस सिक्स, यहाँ प्लस हो जाता है माइनस, माइनस हो जाता है प्लस, ये कट जाता है, यहाँ पर प्लस थ्री इसका रिमाइंडर हो गया, यही इसका परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपके ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछा हुआ है दोस्तों, आरआरबी ग्रुप डी दो ग्यारह दो हज़ार अठारह शिफ्ट नंबर टू में पूछा हुआ क्वेश्चन दोस्तों। तो हर एक क्वेश्चन वही लेकर आए हैं जो बार बार एग्जामिनेशन में पूछा है दोस्तों। आप आसानी के साथ सभी का वैल्यू, कोई कोई संख्या को आप डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो आप सूझबूझ और समझदारी से काम करेंगे दोस्तों, तो आसानी के साथ एग्जामिनेशन को फाइट कर सकते हैं दोस्तों। आपके स्क्रीन पर दोस्तों कहता है कि three x square, three x square और आपको दिया हुआ है three x square plus a x minus बारह पूर्ण रूप से, पूर्ण क्या चीज रूप से x माइनस आठ से क्या है विभाजित है, यानी x माइनस आठ बराबर आपके पास क्या हो जाएगा जीरो। तो a का वैल्यू निकालना है, तो x बराबर आपके पास क्या है आठ, आपके पास फॉर्मूला क्या है three x square plus a x minus बारह बराबर जीरो। अब यहां पर थ्री इंटू आठ का होल स्क्वायर प्लस ए गुने आठ माइनस बारह बराबर जीरो हो गया। तीन गुने आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, और जोड़ आठ ए माइनस बारह बराबर जीरो। अब यहाँ इसको गुना कीजिएगा तो एक सौ बिरानवे और माइनस बारह बराबर या प्लस है तो उधर जाएगा माइनस आठ ए हो जाएगा। अब इसको घटाइएगा तो एक सौ अस्सी बराबर माइनस आठ ए और ए बराबर कीजिएगा तो माइनस एक सौ अस्सी बटा आठ भाग दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा माइनस बाईस दशमलव पाँच, माइनस बाईस दशमलव पाँच इसका क्या हो गया परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। तो आसानी के साथ ऐसे क्वेश्चनों को उड़ा देते हैं दोस्तों। रिमाइंडर थियोरम का क्वेश्चन बार बार आपके एग्जामिनेशन में पूछा है दोस्तों। आइए दोस्तों अब इस क्वेश्चन को इरेज करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और मजेदार होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। कहता है कि four x cube, four x cube minus two x square plus five x minus eight को x माइनस टू से विभाजित किया जाए तो शेष कितना होगा। तो x माइनस टू बराबर क्या लिख देंगे जीरो, और x बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा टू। तो चार एक्स क्यूब माइनस दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस आठ है, तो क्या लिखेंगे चार गुने दो का क्यूब माइनस दो गुने दो का स्क्वायर प्लस पाँच गुने दो माइनस आठ। अब चार गुने आठ माइनस दो गुने चार प्लस पाँच गुना दस माइनस आठ, तो कितना हो जाएगा बत्तीस माइनस आठ जोड़ दस माइनस आठ, कितना हो जाएगा बत्तीस दस बयालीस माइनस आठ आठ माइनस आठ माइनस आठ, यानी बयालीस माइनस सोलह बराबर छब्बीस। इसका क्या हो गया परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको <clears throat> वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। काफ़ी बेहतरीन से बेहतरीन और जो भी क्वेश्चन सब लेकर आए हैं दोस्तों, हम सभी क्वेश्चन यूथ के बुक से लेकर आ रहे हैं दोस्तों। तो सीरीज चला रहे हैं दोस्तों, कम से कम पचास वीडियो का जरूर आपके लिए ग्रुप डी के लिए बनाएंगे, स्पेशल फॉर ग्रुप डी के लिए। और हम अलजेब्रा से शुरू किए हैं दोस्तों, तो देखते रहिए Alpha study. That's all, thank you.